आज के इस वीडियो में हमने आपको बताने की कोशिश किया है pradhan mantri matru vandana yojana क्या है। जी हाँ, हमारे कुछ सब्सक्राइबर ने इसके बारे में एक वीडियोस बनाने को बोला था, उसी को लेकर मैंने आज के इस वीडियो में बताया हूं आपको किस तरह आप pradhan mantri matru vandana yojana के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो क्या है, कैसे काम करता है और वो किसके लिए एलिजिबल है, ये सारी चीज़ हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं डिटेल में। मिल चलिए बताते हैं। उसके लिए मैंने विकीपीडिया खंगाला, जहाँ पे मिले ये हमें रिजल्ट जो आप देख पा रहे हैं। pradhan mantri matru vandana yojana, जिसे पहले इंदिरा गांधी मातृ सहयोग योजना के नाम से जाना जाता था, यानी कि ये कोई नया योजना नहीं है बल्कि ये पुराना योजना ही है, बस इसे नाम चेंज कर दिया गया है। ये पहले इंदिरा गांधी मातृ सहयोग योजना के रूप में जाना जाता था। भारत सरकार द्वारा संचालित मातृ लाभ कार्यक्रम है। इसे मूल रूप से दो हज़ार दस में लॉन्च किया गया था, यानी कि इसे जो ये जो योजना है मूल रूप से दो हज़ार दस में लागू किया गया था और इसका दो हज़ार सत्रह में इसका नाम बदल दिया गया। दो हज़ार सत्रह में इसका नाम बदल दिया गया। यह योजना महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित है, ठीक है। और यह लगभग उन्नीस वर्ष से भी ज्यादा हो चुके हैं इनके सभी, तभी से ये चल रहे हैं। ये किसके लिए? गर्भवती जो महिला है जो स्तनपान करती है उनके लिए एलिजिबल है। ये कोई नया योजना नहीं है बल्कि ये बहुत पुराना योजना है। दो हज़ार दस में ही इसे लॉन्च किया गया था और दो हज़ार सत्रह में इस योजना को नाम को चेंज कर दिया गया, रीनेम चेंज कर दिया गया। नाम चेंज करने के बाद उसको दिया गया है pradhan mantri matru vandana yojana. इसे पहले जाना जाता था इंदिरा गांधी मातृ सहयोग योजना के नाम से। तो आप समझ गए ये कोई नया योजना नहीं है बल्कि ये पुराना योजना है। जैसा कि बहुत सारी योजना के नाम चेंजिंग किए गए, उसी तरह इसी योजना का भी नाम चेंजिंग कर दिए गए हैं। अब ये योजना के बारे में समझ गए ये कब जारी, मतलब कब ये लॉन्च हुआ था और पुराना नाम क्या था और नया नाम क्या है, किसके लिए? गर्भवती है जो स्तनपान कराती है करवा करती है उनके लिए है। चलिए आप जानते हैं विस्तार से कैसे अप्लाई करेंगे। और यहाँ पे छोटा सा INTRODUCTION आपको स्क्रीन पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे ये एलिजिबल है, जो भी गर्भवती महिला उनको एलिजिबल है और इसमें उनको मिलेगा पांच हजार तक का सहायता, जो कि थ्री थ्री इंस्टॉलमेंट यानी कि तीन किस्तों में उसे पांच हजार रुपये मिलेगा, जो कि आई सी डी एस बाल विकास कार्यालय के द्वारा यानी कि आई सी डी एस के द्वारा मिलेगा। ये एक छोटा सा INTRODUCTION जो कि आपके स्क्रीन पर है। pradhan mantri matru vandana yojana ये किसके लिए है? जैसा कि मैंने आपको बताया, गर्भवती जो महिला होती उनके लिए ये योजना शुरू किया गया, प्रधानमंत्री मातृ योज वंदना योजना, जो कि दो हज़ार दस में ही शुरू किया गया था और दो हज़ार सत्रह में इसका नाम बदलकर प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के नाम से कर दिया गया है, जो कि जो कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा इसको इस वंदना योजना का लाभ उठाया जा सकता है। तो चलिए जानते हैं। अब देखिए ये यो, योजना जो है, इस योजना में किसको लाभ मिलने वाला है, कौन सी गर्भवती को लाभ मिलने वाला है। यहाँ पे सभी गर्भवती को लाभ इस योजना का नहीं मिलने वाला है। जो गर्भवती फर्स्ट गर्भवती हो, यानी कि उस इससे पहले उसका कोई भी चाइल्ड नहीं हो, उस यानी कि फर्स्ट टाइम अगर वो गर्भवती हुई है तो इस योजना का फायदा लाभ उसी को मिलेगा। यानी कि फर्स्ट गर्भवती को आपको ये योजना का नाम P double M V Y यानी कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का लाभ मिलेगा सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट गर्भवती को। सेकंड यानी कि इससे पहले अगर उसको कोई चाइल्ड है, एक दो है चाइल्ड, तो उसके लिए ये एलिजिबल नहीं है। जो भी फर्स्ट गर्भवती है उसी को ये प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का लाभ मिलने वाला है। ये आप समझ गए क्लियर। तो चलिए अब जानते हैं अप्लाई करने का प्रक्रिया। अप्लाई आप दो तरह से कर सकते हैं, ऑनलाइन भी कर सकते हैं, ऑफलाइन भी कर सकते हैं। ऑनलाइन अगर करेंगे तो वहाँ पे आपको सभी स्टेट की सुविधा नहीं उपलब्ध कराई गई है, लेकिन ऑफलाइन में आप सभी स्टेट में आवेदन कर सकते हैं, मतलब ऑफलाइन अपने आंगनबाड़ी सेंटर से। तो चलिए हम बात करते हैं आगे की प्रक्रिया के बाद। ये हम ऑनलाइन या ऑफलाइन ये प्रक्रिया आपको समझना होगा कि आपने एप्लीकेशन जो सबमिट करेंगे वो कैसे कैसे प्रोसेस होता है, किन किन प्रक्रिया से गुजरने के बाद आपके अकाउंट में पेमेंट आता है। ये आप देखिए। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको फॉर्म, जो भी फॉर्म होते हैं, यानी कि फॉर्म का भी लिंक हम आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहाँ से फॉर्म को डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, या आपको मैं वेबसाइट भी दिखा देता हूँ फॉर्म कहाँ से डाउनलोड करेंगे वो आगे हम दिखाएंगे। अलग अलग ब्लॉक में अलग अलग फॉर्म भी इसके लिए अवेलेबल होते हैं, यानी कि अगर आप आपके ब्लॉक में अलग फॉर्म है तो आपको अपने ब्लॉक का फॉर्म को फिलअप करना है, ठीक है। तो मैंने देखा है हर ब्लॉक में अलग अलग फॉर्म आ रहे हैं, ब्लॉक वाले अपने फॉर्म बना रहे हैं, तो उस फॉर्म के साथ आपको डॉक्यूमेंट के साथ आपको सबमिट करना है कहाँ पर, अपने आंगनवाड़ी सेविका के पास या आशा या ए एन एम के पास आपको ये फॉर्म और डॉक्यूमेंट के साथ सबमिट करना है। चलिए बात करते हैं डॉक्यूमेंट क्या क्या लगने वाले हैं। डॉक्यूमेंट नोट कीजिए। सबसे पहली डॉक्यूमेंट जो है वो गर्भवती का आधार कार्ड है, यानी कि जो भी जिसके नाम से आप अप्लाई करेंगे, जो भी गर्भवती है उनका आधार कार्ड यहाँ पे आपको देना होगा, ठीक है। गर्भवती का आधार कार्ड देना होगा डॉक्यूमेंट में, साथ साथ उसके हस्बैंड यानी कि पति जो है उनका भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे आपको देना होगा। उसके बाद बैंक की पासबुक आपको देनी होगी।
उसके बाद आपको कार्ड देना होगा, यानी कि जब भी इंजेक्शन लेते हैं आंगनबाड़ी केंद्र पे या हॉस्पिटल में तो टीकाकरण होता है, तो उसमें आपको कार्ड मिलता है। कार्ड कैसा मिलता है वो भी हम दिखाते हैं। इस तरह का एक कार्ड आपको मिलता है। जब भी आप आंगनबाड़ी पर सुई लेते हैं या हॉस्पिटल में तो आपको इस तरह का कार्ड मिलता है, यानी कि गर्भवती जो है उसको पहला टीका मिलता है, यानी कि पेंटा फर्स्ट। टीका का नाम है, इंजेक्शन का नाम है पेंटा फर्स्ट। मैंने इसके बारे में डिटेल में आपको बता रहा हूँ। पेंटा फर्स्ट टीका का नाम है जो कि गर्भवती को लेना पड़ता है। ये कब लेना पड़ता है? एक महीने से लेकर दो महीने के बीच में। अगर गर्भवती एक महीने से लेकर दो महीने की हो चुकी है तब उसको फर्स्ट टीका लगता है, पेंटा फर्स्ट लगता है। उसको पेंटा फर्स्ट जब लगेगा तो उसको कार्ड मिलेगा आंगनबाड़ी के द्वारा। उस कार्ड पर उसकी डिटेल रहेगी और इंजेक्शन की डिटेल रहेगी, कौन से इंजेक्शन लगे और किस डेट को लगे। उस कार्ड का जीरोक्स आपको देना होगा। पेंटा फर्स्ट पेंटा फर्स्ट एक से लेकर दो महीने के बीच में लगता है गर्भवती को। उसके बाद तीन से लेकर पाँच महीने के बीच में दूसरा टीका लगता है जो कि पेंटा सेकेंड होता है। उसके बाद आगे छः महीने से आगे नौ महीने तक के बीच में तीसरा टीका लगता है, यानी कि पेंटा थर्ड। तीन टीका लगेगा तभी आपको ये पाँच हजार का पेमेंट मिलेगा। इसीलिए तीन किस्तों में ये पेमेंट को डिवाइस किया गया है। तो आप समझ गए, यानी कि गर्भवती का और गर्भवती के पति का आधार कार्ड और गर्भवती के नाम से बैंक पासबुक और ये जो कार्ड है टीकाकरण कार्ड, वो कार्ड आपको देना होगा। और इसके साथ कोई भी तरह का आपका पासपोर्ट साइज की फोटो वगैरह कुछ नहीं देने होंगे। ये डॉक्यूमेंट और फॉर्म के साथ आपको अपने आंगनबाड़ी केंद्र या आशा ए एन एम के पास जमा कर देना है। तो अब जब आप आंगनबाड़ी केंद्र में इस फॉर्म को जमा कर देंगे वो उसके बाद की क्या प्रक्रिया, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके द्वारा। तो जैसे आप वो जमा करेंगे वो फिजिकल फॉर्म वो कहाँ चले जाएगा, कंप्यूटर ऑपरेटर के पास, यानी कि ब्लॉक में जो आई सी डी एस ऑफिस होते हैं, बाल विकास कार्यालय, वो आंगनबाड़ी वाले आपके जो फॉर्म होते हैं वो आपको आई सी डी एस के जो कार्यालय होते हैं वहाँ पे जमा कर देते हैं। आई सी डी एस के जो कंप्यूटर डाटा ऑपरेटर होते हैं वो आपके फॉर्म को एंट्री करते हैं, यानी कि कंप्यूटर पर लोड करते एंट्री करते हैं। जब आपकी फॉर्म एंट्री हो जाती है उसके बाद थर्ड ऑप्शन आता है, उसके आगे के जो पदाधिकारी हैं वो आपके फॉर्म को देखेंगे और सारी चीज़ को मिलान करेंगे। उसके बाद अगर वो सही है तो वो अप्रूवल करेंगे। अगर वो अप्रूवल कर देते हैं तो उसके बाद आपका चौथा ऑप्शन जाता है आधार वेरिफिकेशन। आपके आधार को जांची जाएगी, आपने जो आधार दिया है वो आधार वैलिड है या नहीं है, वो आधार को जांची जाती है, ठीक है। उसके बाद पांचवा स्टेप जाता है, पांचवा स्टेप जाता है कहाँ पर, आपके जो पति की जो आधार कार्ड है, जो बैंक डिटेल है, उससे चेक किया जाता है कि इस आधार कार्ड इस बैंक डिटेल से पहले कोई पेमेंट लिया गया या नहीं लिया गया। तो यहाँ पे आपको पांचवा ऑप्शन पे जांचा जाएगा, आपके पति के जो आधार कार्ड है उस आधार कार्ड से उस बैंक डिटेल से इस योजना का सहायता यानी कि फायदा कभी लिया गया या नहीं लिया गया वो जांचा जाएगा। अगर वो जांच में सही हो जाता है, अप्रूवल हो जाता है, तो वो जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो चले जाता है स्टेट नोडल ऑफिसर के पास। अगर वो देखते वो आपका अप्रूवल कर देते तो वो आपका एप्लीकेशन फॉर्म चले जाता है कहाँ पे, पेमेंट के लिए। पेमेंट के लिए कहाँ जाता है, payment P F M S, यानी कि जो भी गवर्नमेंट पेमेंट है पेमेंट होती है वो यहीं से आती है, जो भी सहायता होती है पी एफ एम एस के पास चली जाती है। अब पी एम एस वाले क्या करते हैं, आपके जो पेमेंट है वो आपके बैंक अकाउंट में डायरेक्ट डाल दिए जाते हैं, वो बैंक में चले जाते हैं और उसी रुपये को आप बैंक से विड्रॉ कर सकते हैं। ये प्रक्रिया है। पहले आपको फर्स्ट स्टेप कंप्यूटर मतलब आंगनबाड़ी में जमा करना, उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, उसके बाद ये ऑटोमेटिक प्रक्रिया होते रहेंगे। वो कंप्यूटर ऑपरेटर के बाद बात देंगे, पास देंगे, उसके बाद ऑफिसर के पास जाएगा, वो अप्रूवल करेंगे, फिर आधार वेरिफिकेशन होता है। मान लीजिए यहाँ पे आपका जो ये एप्लीकेशन मतलब ऑफिसर है जो अप्रूवल करते वो आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट कर देते हैं, तो वो करेक्शन के लिए आपको क्या क्या करना होगा, यहीं पे डाटा एंट्री जो है वही आपका फिर से करेक्शन करेंगे, आंगनबाड़ी वाले को बोलेंगे वो आपको यहाँ से करेक्शन करेंगे। आपका आधार वेरिफिकेशन फेल हो जाता है, फिर भी आपका डाटा एंट्री ही फिर से आपको एडिट करेंगे, जो भी गलती होगी वो सुधारेंगे। जो भी अप्रूवल रिजेक्ट होता है तो वो भी फिर यहाँ पे किस कारण से रिजेक्ट हुआ उसको ये सुधार करते हैं। यानी कि यहाँ पे आपको अप्लाई किए और किस तरह प्रक्रिया से आपका एप्लीकेशन फॉर्म गुजरा और कहाँ तक आपका पेमेंट पहुंचा, ये सभी स्टेप कंप्लीट होने के बाद आपकी पेमेंट जाके आपके हाथ में आती है। ये फर्स्ट किस्त होगी, यानी कि पहला किस्त जो कि गर्भवती एक माह से लेकर दो माह की गर्भवती के बीच में होनी चाहिए और साथ साथ उसका इंजेक्शन जो पेंटा फर्स्ट इंजेक्शन लिया होना चाहिए। जब तक पेंटा फर्स्ट इंजेक्शन नहीं लेंगे तब तक वो कार्ड जो होता है सुई वाले इंजेक्शन वाले वो कार्ड नहीं बनेंगे। जब तक वो कार्ड नहीं बनेंगे तब तक आपको इसका लाभ नहीं मिलेगा। ये फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आपको यानी कि पहला एक हज़ार का मिलेगा। जब आपका ये कंप्लीट हो जाता है आपको एक हज़ार रुपये आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाते हैं। यहाँ पे आपसे कहीं भी एक भी रुपये नहीं लिया जाता है, ठीक है। तो ये पहला आपको हो गया। इसी तरह अगर दूसरा आपको दूसरा टीका कब लगता है, दो महीने से लेके पाँच महीने, दो महीने से लेके पाँच महीने के बीच में आपने दूसरा टीका जब भी लगवा लिया पेंटा सेकेंड का, तब फिर से आपको वही प्रक्रिया करना होगा, यानी कि फिर सारा डॉक्यूमेंट और फिर से आपको आंगनबाड़ी में सबमिट करना होगा, फिर से आपको ऑपरेटर के पास जाएगा, फिर से आपको यहाँ पे ऑफिसर के पास अप्रूवल के लिए ये सारा प्रक्रिया आपको फिर से होगा, क्योंकि आपको सेकंड इंस्टॉलमेंट मिल रहा है। पहला इंस्टॉलमेंट के लिए आपने कंप्लीट कर लिया, उसी तरह दूसरा इंस्टॉलमेंट के लिए आपको फिर से डॉक्यूमेंट और फॉर्म सबमिट करना होगा आंगनबाड़ी में, और यहाँ पे ये सारी फिर से वही प्रक्रिया की जाएगी। उसके बाद जब आपकी डिटेल सही हो जाती है और आपको दूसरा किस्त भी यहाँ पे मिल जाता है। दूसरा किस्त कब मिलता है, जब तक आप मतलब इंजेक्शन तो पेंटा सेकंड ले लेते तब। अब तीसरा किस्त आपको कब मिलता है, जब पाँच महीने से लेकर नौ महीने के बीच में जब भी गर्भवती महिला तीसरा टीका यानी कि पेंटा थर्ड टीका ले लेती है तब किस तीसरा किस्त मिलता है। टीका लेने के बाद टीका का जो कार्ड होते हैं उस कार्ड के साथ आपको फिर से यही प्रक्रिया करनी होती है, यानी कि तीन बार आपको फॉर्म फिलअप करना होगा, तीन बार आपको फॉर्म जमा करना होगा, तीन किस्त पेमेंट लेने के लिए।
तो पेमेंट फॉर्म के साथ यहाँ पे पहला किस्त के लिए ये सभी प्रक्रिया होंगे। फिर दूसरा सुई इंजेक्शन यानी कि पेंटा सेकेंड इंजेक्शन ले लिए, आपके कार्ड पे इंजेक्शन की डिटेल चढ़ गई, फिर से वो कार्ड की डिटेल लगा के फिर से आपको ये प्रक्रिया करने को दूसरी किस्त के लिए। पेंटा थर्ड के लिए क्या कंडीशन है ये हमको, क्योंकि पेंटा थर्ड के लिए अलग कंडीशन है, मतलब कि सेकेंड थर्ड इंस्टॉलमेंट यानी कि अंतिम किस्त लेने के लिए आपको अंतिम प्रक्रिया जो वो कुछ अलग है। अब देखिए फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आपने ले लिया, सेकंड इंस्टॉलमेंट भी ले लिया, अब तीसरा इंस्टॉलमेंट लेने के लिए आपको पेंटा थर्ड का इंजेक्शन लेना होगा। साथ साथ जो भी चाइल्ड होते हैं, जो भी बच्चे आपको जन्म होंगे, जो भी जिसका फिलअप कर रहे हैं, उनके बच्चे का जो रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, यानी कि बर्थ सर्टिफिकेट बन गया होना चाहिए, और ठीक है, उसके बाद उस बच्चे का सभी इंजेक्शन लग गया होना चाहिए, यानी कि बच्चे को जितने इंजेक्शन लगते हैं जन्म के बाद वो सभी इंजेक्शन जब आप लगा लेंगे तभी आपको तीसरा किस्त मिलेगा। ठीक है, तीसरा किस्त आपको कब मिलेगा? जब आपने बच्चे, जो बच्चे जन्म हुए उस बच्चे को सभी टीके, जो भी टीके लगते हैं आंगनबाड़ी में, वो सभी टीके तीन महीने में, छः महीने में जो भी टीके लगते हैं वो सभी टीके लगाने के बाद कंप्लीट होने के बाद तब आपको फिर से फॉर्म जमा करना है। इस सभी में वही डॉक्यूमेंट लगेगा, लेकिन इसमें आपको बर्थ रजिस्ट्रेशन यानी कि बर्थ सर्टिफिकेट, जन्म प्रमाण पत्र लगाना होगा, बच्चे का बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र लगाना होगा। अगर हो सके तो बच्चे का आधार कार्ड भी लगा दीजिएगा, बन जाता है तो ठीक है, क्योंकि बहुत सारे आंगनबाड़ी में यहाँ पे कंडीशन कर दिए गए कि अगर बच्चे का भी आधार कार्ड देना जरूरी है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको थर्ड इंस्टॉलमेंट के लिए बच्चे को सभी सुई लेने के बाद आप आवेदन करेंगे। आवेदन वहीं करेंगे जहाँ किए थे आप फर्स्ट इंस्टॉलमेंट के लिए, सेकंड इंस्टॉलमेंट के लिए, थर्ड इंस्टॉलमेंट के लिए। ये तो आप समझ गए। अब चलिए ऑनलाइन प्रक्रिया क्या है, उसके लिए आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आप ऑनलाइन लॉगिन अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पे रजिस्टर कर दे, पहले फॉर्म डाउनलोड करेंगे। यहाँ पे download P double M V Y form है, फॉर्म वन यानी कि फर्स्ट किस्त के लिए फॉर्म वन को सिलेक्ट करेंगे, सेकंड किस्त के लिए फॉर्म वन बी, थर्ड किस्त के लिए फॉर्म वन सी। तो जो भी किस्त के लिए आप लेना चाहिए इस पर क्लिक करेंगे, ये फॉर्म आपके सामने डाउनलोड हो जाएगी, जो कि देख पा रहे हैं डाउनलोड हो जाएगा। फॉर्म को फिलअप करेंगे, डॉक्यूमेंट के साथ अपने आंगनबाड़ी केंद्र में सबमिट कर देंगे, वो आपका ऑफलाइन प्रक्रिया हो गया। ऑनलाइन प्रक्रिया के लिए आपको यहाँ पे रजिस्टर करना होगा। यहाँ पे फॉर रजिस्टरिंग न्यू यूजर यहाँ पे क्लिक पे क्लिक करेंगे। उसके बाद रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपके सामने हो जाएगी, यानी कि जो भी गर्भवती महिला है, जो भी बेनिफिशरी है, उनका फुल नाम देना होगा, उनका मोबाइल नंबर, उनका email I D, mobile number email पे दोनों पे ओ टी पी आपको जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक क्वेश्चन बनाएंगे और उस क्वेश्चन का जो भी आंसर आप रखना चाहिए वो आंसर रखेंगे, ताकि आप भविष्य में पासवर्ड भूल जाते हैं इस क्वेश्चन आंसर से आप पासवर्ड को फॉरवर्ड कर सकते हैं। और यहाँ पे एक मनपसंद पासवर्ड रखेंगे, जो भी रखना चाहे रख सकते हैं, उसी पासवर्ड को कन्फर्म करेंगे। ईमेल पे ईमेल डालेंगे, ईमेल सेंड ओ टी पी पे क्लिक करेंगे, आपके ईमेल पर ओ टी पी जाएगा, ओ टी पी यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद क्या अप्लाई फॉर फर्स्ट लाइव चल यानी कि अप्लाई यानी फर्स्ट बच्चे के लिए अप्लाई कर रही है, यानी फर्स्ट गर्भवती है तो यस करेंगे, अगर नो करेंगे तो ये नहीं होगा, आपका पेमेंट नहीं आएगा। तो यस यस करेंगे क्योंकि फर्स्ट बच्चे के लिए आपने अप्लाई करा, फर्स्ट गर्भवती है। उसको देखिए इस कैप्चर जो है ये कैप्चर को यहाँ पे एंटर करेंगे, उसको बाद रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। ये ऑनलाइन कैसे करते हैं इसके लिए मैं अलग से वीडियोज बताऊं बनाऊंगा। अगर आपको ज़रूरी है तो आप कमेंट कीजिए, मैं जल्द से जल्द आपके उसकी रिलेटेड ऑनलाइन वीडियो बनाऊंगा। क्योंकि ऑफलाइन बहुत सारे प्रॉब्लम होता है, बहुत सारे नहीं लेते हैं आंगनबाड़ी, बहुत सारे कुछ बोलते हैं तो नहीं लेते, तो आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं, आपके पास ऑनलाइन भी सुविधा है। लेकिन आप ऑनलाइन के लिए हम अलग से वीडियोज बनाएंगे जो कंप्लीट प्रोसेस होगा रजिस्ट्रेशन से लेकर सबमिट तक का। वो वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में हमें बताइए कि वो वीडियो चाहिए, तो हम जल्द ही वो वीडियो आपको ऑनलाइन प्रक्रिया बताएंगे। ये ऑफलाइन प्रक्रिया मैंने आपको बताया, क्या सब बताया है कि ये योजना क्या है, ये इस योजना को पहले किस नाम से जाना जाता था, इस योजना को कब शुरू किया गया था, कब इस योजना का नाम बदला गया और इस योजना से कितने रुपए मिलते हैं, कितने किस्तों में मिलते हैं, उसके लिए क्या कंडीशन है और किसको मिलती है, ये सारी जानकारी हमने एक एक करके आपको बताया। अगर कोई और क्वेश्चन छूट गया हो या कोई डाउट हो तो आप उसके लिए कमेंट करेंगे, हम बहुत जल्द उसकी भी सॉल्यूशन आपको देंगे, उसके बारे में भी अलग से विस्तार से वीडियोज बना के आपको बताएंगे। एक एक गवर्नमेंट नॉलेज जानकारी के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल Zeeshan Monitor को सब्सक्राइब करेंगे। यहाँ पे आपको गवर्नमेंट की सारी योजना, जैसे कि ई श्रम कार्ड कैसे बनाए, क्या फायदे हो, जो भी सरकारी योजना उसके रिलेटेड आपको वीडियोज दिए जाते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में यहीं तक, फिर मिलते हैं ऐसे ही नॉलेजफुल जानकारी के साथ।